दोस्तों, आप सबको मेरा नमस्कार। मैं आपका रामकृष्ण हूँ। Hindi के माध्यम से Kannada सिखाने का प्रयत्न चल रहा है। आज इसका दूसरा दिन है। अब हम सीख चुके हैं मैं का मतलब मैं का मतलब Kannada में नानु। अगर आपको मैं का प्रयोग कहीं करना है Kannada में, उसके लिए शब्द है नानु। हम बोलेंगे तो उसके लिए है नावु। नानु सिंगुलर है और नावु प्लूरल है। तू, तुम दोनों के लिए Kannada में हम नीनु का प्रयोग करते हैं। नीनु, नीनु हुಡುಗ, नीनु हुಡುಗಿ, ऐसे। तू और तुम दोनों के लिए नीनु का प्रयोग होता है। दोनों सिंगुलर की तरह ही होता है, वहाँ बहुवचन नहीं। इसका मतलब क्या हुआ, बड़ों के लिए हम तू, तुम यानी नीनु का प्रयोग Kannada में नहीं करते। हम दोस्तों के लिए कर सकते हैं, हम और छोटे बच्चों के लिए, हमसे जो छोटे हैं उनके लिए, अपने दोस्तों के लिए हम कर सकते हैं। आप का मतलब है आपके लिए Kannada में है नीवु, आप नीवु। यहाँ जब आप बोलेंगे नीवु, इसका मतलब है वे हमसे बड़े हैं या एक से ज़्यादा है। बहुवचन में भी हम नीवु का ही प्रयोग करते हैं। नीवु हुಡುಗರು, आप लड़के हैं। नीवु हुಡುಗಿಯರು, आप लड़कियां हैं। देखिए, आप लड़कियां हैं, नीवु हुಡುಗಿಯರು। आप लड़के हैं, नीवु हुಡುಗರು। आप बच्चे हैं, नीवु मಕ್ಕಳು। यहाँ छोटे होने पर भी हम बहुवचन का प्रयोग करते हैं, क्योंकि आप यहाँ बहुवचन भी सूचित करता है, साथ ही साथ रिस्पेक्ट यानी कि गौरव सूचित करने के लिए एकवचन में भी इसका प्रयोग करते हैं। आप पिताजी है, आप माँ है, आप मेरे चाचा जी है। ऐसे नीवु ನನ್ನ ತಂದೆ, ನೀವು ನನ್ನ ತಾಯಿ, ನೀವು ನನ್ನ ಚಿಕ್ಕಪ್ಪ। देखिए, नन नीवु, ನೀವು आप, ನನ್ನ मेरे, चिಕ್ಕಪ್ಪ ನೀವು ನನ್ನ ಚಿಕ್ಕಪ್ಪ। ऐसे हम नीवु का प्रयोग बहुवचन में करते हैं या आदर सूचक बहुवचन के, बहुवचन हो या एकवचन, दोनों में इसका प्रयोग होता है। कुछ नए शब्द सीखेंगे। दोस्त के लिए Kannada में कौन सा शब्द है? स्नेहिता। यह दोस्त है, ಇವನು ಸ್ನೇಹಿತ। यह मेरा दोस्त है, ಇವನು ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ। देखिए, मेरा ನನ್ನ, यह दोस्त है, ಇವನು ಸ್ನೇಹಿತ।
यह मेरा दोस्त है, ಇವನು ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. औरत ಹೆಂಗಸು, यहाँ स्त्री के लिए औरत या ಹೆಂಗಸು का प्रयोग हम करते हैं Kannada में. स्त्री का भी प्रयोग हम कर सकते हैं, स्त्री शब्द का भी प्रयोग जैसे Hindi में करते हैं वैसे Kannada में भी स्त्री बोल सकते हैं. आदमी बोलने से मनुष्य के लिए हम आदमी बोलते हैं और पुरुष के लिए भी, खासकर पुरुष के लिए भी हम आदमी शब्द का प्रयोग करते हैं. वे आदमी है, ಅವರು ಗಂಡಸರು, ಅವರು ಮನುಷ್ಯರು. हम इस प्रकार दोनों के लिए दो हम आदमी शब्द का प्रयोग कर सकते हैं. नौकर, नौकरा. देखिए बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जो Kannada और Hindi में समान है. नौकर, नौकरा. सिर्फ देखिए ಅವನು ನೌಕರ, ನಾನು ನೌಕರ, ನಾನು ನೌಕರ, मैं नौकर हूँ. ಅವನು, ಅವನು, वह नौकर है. देखिए ಅವನು वह नौकर है, ಅವನು ನೌಕರ. अधिकारी, Kannada में भी अधिकारी, क्योंकि ऐसे शब्दों को जब आप सुनेंगे तो आपको लगने लगता है कि Kannada आसान है, हम आसानी से सीख सकते हैं. उसमें बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिन शब्दों को मैं पहले से ही जानता हूँ, इसलिए मैंने ऐसे शब्दों को यहाँ दिया है. अब हम देखेंगे वाक्य निर्माण. पिछले वीडियो में डे वन में हमने सीखा मैं और हम. अब हम देखेंगे सेकंड पर्सन तू, तुम, आप के लिए कैसे हम वाक्य निर्माण कर सकते हैं. तू दोस्त है, देखिए तू ನೀನು, तू ನೀನು, दोस्त ಸ್ನೇಹಿತ, दोस्त है ನೀನು ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿದ್ದೀಯಾ. इस प्रकार स्पोकन Kannada में बोलने की ज़रूरत नहीं. तू दोस्त है ನೀನು ಸ್ನೇಹಿತ, सिर्फ इतना ही बोलिए काफ़ी है. ನೀನು ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿದ್ದೀಯಾ, ನೀನು ತಂದೆಯಾಗಿದ್ದೀಯಾ, इस तरह बोलने की ज़रूरत नहीं है. हम बातचीत में सिर्फ इतना ही बोलते हैं, तू दोस्त है, ನೀನು ಸ್ನೇಹಿತ. तुम क्या, तू का प्रयोग हमसे छोटों के लिए करते हैं, वैसे ही इसमें दोस्तों के लिए या हमसे छोटों के लिए क्या करते हैं, ನೀನು का प्रयोग करते हैं. ನೀನು ಸ್ನೇಹಿತ. स्नेहिता की जगह कोई भी आप शब्द लगा सकते हैं, लेकिन वे हमसे छोटे होना चाहिए. तुम नौकर हो, ನೀನು ನೌಕರ. देखिए ನೀನು आपको पता चल चुका है, ನೀನು मैं ನಾನು, तुम ನೀನು, हम ನಾವು, इस प्रकार तू ನೀನು, ये सब कुछ पता चला है ना. तुम नौकर हो, ನೀನು ನೌಕರ, ನೀನು ನೌಕರ. यहाँ अधिकारी के लिए हम तू या तुम का प्रयोग नहीं कर सकते, इसलिए आप आप का प्रयोग करते हैं यहाँ आदर सूचित करने के लिए, रेस्पेक्ट देने के लिए। आप अधिकारी हैं, ನೀವು अधिकारी। आप कौन है? आप अधिकारी है। आप अधिकारी है, ನೀವು अधिकारी। वहाँ कोई भी आप मैनेजर है, आप चालक है, आप ड्राइवर है, आप माताजी है, आप मेरे शिक्षक है, आप गुरुजी है, आप कोई भी शब्द वहाँ डालिए आपको सही अर्थ मिलेगा। आपको सिर्फ इतना सीखना है, मैं नानु, हम नाउ, तू और तुम नीनु, आप नीवू। आपके लिए क्या है? नीवू का प्रयोग हम करते हैं। तू लड़का है, देखिए नीनु हुಡುಗ। तू आते ही आपको सोच आ, याद आना है कि हाँ तू नीनु, तुम नीनु, तू लड़का। आपको यह सीखना है, मैं, हम, तू, तुम, आप, यह, ये, वह, वे, सबके लिए Kannada में क्या बोलते हैं? मैं नानु, हम नाವು, तू नीनु, तुम नीनु, आप नीवू, यह ಇವನು, ಇವಳು, ಇದು, ವಹ ಅವನು, ಅವಳು, ಅದು, ಯೇ ಇವರು, ಇವುಗಳು, ಇವು, वे ಅವರು, ಅವುಗಳು, ಅವು। इस प्रकार आपको पहले इसे सीखना है। सीखेंगे तो वाक्य निर्माण बहुत आसान होगा। तू लड़का है, नीनु हुಡುಗ। तू लड़का है, नीनु हुಡುಗ। तुम औरत हो, औरत यहाँ स्त्री के लिए औरत, हुड हेंगसु बोलते हैं, नीनु हेंगसु। अगर आपको आदर देना है, रेस्पेक्ट देना है तो आप औरत हैं भी बोल सकते हैं। तब बदलता है वाक्य, नीवु हेंगसु, नीवु हेंगसु। आप आदमी हैं, नीवु मनुष्यರು या नीवु गंडसु या गंडसರು, इस प्रकार हम बोल सकते हैं। नीवु मनुष्यರು, मनुष्य या आदमी, आदमी के लिए क्या है? गंडसु आदि शब्द का हम प्रयोग कर सकते हैं। तब आपको पता चला मैं, हम, तू, तुम, आप, नीनु, नानु, मैं, नाವು, हम, नीनु के लिए तू और तुम, नीवू के लिए आप। इसे अच्छी तरह से याद रखिए। अब हम देखेंगे आपको कितना पता चला है। मैं बच्चा हूँ, Hindi में मैं बच्चा हूँ, Kannada में क्या बोलते हैं? मैं बच्चा हूँ के लिए उत्तर सोच कर रखिए। मैं, मैं के लिए आपको पता चला है, बच्चा के लिए मगु बोलते हैं। तो पूरा वाक्य क्या होगा आप सोचिए, देखेंगे आपका उत्तर सही या नहीं। नानु मगु, नानु मगु, यह सही उत्तर है। अब हम दूसरा प्रश्न देखेंगे।
हम दोस्त हैं, हम दोस्त है। हम के लिए कौन सा शब्द डालना है Kannada में और दोस्त के लिए कौन सा शब्द है, दोनों को मैंने बताया है। आप सोचिए क्या उत्तर होगा इसका। हम, हम के लिए क्या है, देखेंगे क्या उत्तर है। ನಾವು, हम के लिए ನಾವು, दोस्त के लिए स्नेहिता। दोस्त है बहुवचन है, इसलिए बहुवचन रूप ಸ್ನೇಹಿತರು। ನಾವು ಸ್ನೇಹಿತರು। हम कौन है? हम दोस्त है। ನಾವು ಯಾರು? ನಾವು ಸ್ನೇಹಿತರು। ನಾವು ಸ್ನೇಹಿತರು। अगला श-, अ, प्रश्न क्या है? तू चोर है, यहाँ आदर नहीं है। तू, तू के लिए क्या है? यहाँ सेकेंड पर्सन को बोलते समय नीनू और नीवू है। नीवू का प्रयोग नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ आदर नहीं देना है। तो कौरे कौन सा शब्द बचा याद रखिए। और चोर के लिए Kannada में कಳ್ಳ बोलते हैं। कಳ್ಳ, कल्ला नहीं, कಳ್ಳ, ला ला आना है, ला नहीं। नीनु कಳ್ಳ, नीनु कಳ್ಳ। Hindi में ला आता है लेकिन ला एक अलग अक्षर है Kannada में। नीनु कಳ್ಳ किसके लिए बोलते हैं? चोर के लिए। तुम कौन हो? तुम चोर हो। वह कौन है? वह चोर है। ಅವನು ಯಾರು? ಅವನು ಕಳ್ಳ। ನೀನು ಯಾರು? ನೀನು ಕಳ್ಳ। देखिए कಳ್ಳ, कಳ್ಳ शब्द किसके लिए? चोर के लिए है। तुम विद्यार्थी हो, तुम विद्यार्थी हो। तुम और तू के लिए Kannada में क्या है? नीनु। विद्यार्थी शब्द Kannada में भी विद्यार्थी, Hindi में भी विद्यार्थी, संस्कृत में भी विद्यार्थी शब्द ही चलता है। तो उत्तर क्या हुआ देखेंगे। ನೀನು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ, ನೀನು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ। ನೀನು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಆಗಿದ್ದಾಯಾ बोलने की ज़रूरत नहीं है, ನೀನು विद्यार्थी बोलिए, वाक्य सही होगा। और कौन सा बचा? आप, आप लड़कियां हैं। आप कौन है? आप लड़कियां हैं। इसका मतलब है यहाँ एक से ज़्यादा है। आपका प्रयोग नीनु के लिए नहीं होता, नीवू के लिए होता है। नीवू, ನೀವು ಹುಡುಗಿಯರು। देखिए ಹುಡುಗಿ एकवचन, ಹುಡುಗಿಯರು बहुवचन, ನೀವು ಹುಡುಗಿಯರು। तो यहाँ अर्थ क्या होता है? आप लड़कियां हैं का अर्थ है ನೀವು ಹುಡುಗಿಯರು। तो इस प्रकार आप सीखिए नानु, नावु, नीनु, नीवू। अभी आपको पता चला है। अगले वीडियो में ಅವನು, ಅವಳು, ಅವರು, ಇವನು, ಇವಳು आदि सीखेंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सुनने के लिए आप सबको धन्यवाद।